हेलो आण वॉलकम चु टीवी का पठाका वल दोस्तो तुनीशा शर्मा केस में एक और बड़ा अपडेट आया है सामने तुनीशा के अंतिम संस्कार के दोरान रोती बिलक्ती तुनीशा की माने खाई है बड़ी कसम चीहां दोस्तो लगातार तुनीशा के अंतिम अंसकार से वीडियोज वाइरल हो रहे हैं लगातार अलग अपडेट्स आ रहे हैं इंडस्ट्री के काफी बड़े-बड़े चहरे अंतिम संस्कार में आखरी विदाई देने के लिए पहुंचे हैं तुनीशा को वल दोस्तों ऐसे में काफी जादा गंभीर महौल है इस वक्त मुंबई म जहां पर तुनीशा शर्मा के लास्ट राइट्स परफॉर्म किये जा रहे हैं और 37 तुनीशा शर्मा की मौम की हालत काफी जादा गंभीर बताई जा रही हैं अपनी बेटी को खोने का गं तुनीशा की मां बिल्कुल भी सहन नहीं खर पा रही हैं लगातार वो रोए जा और बार बार तुनिशा की मां बेहोश हो रही है उन्हें के लास्ट राइट्स के बाद सीधा अस्पिताल ले जाया जाएगा ऐसी खबरे सामने आई है क्योंकि तुनिशा की मां मेंटली बहुत जादा अंस्टेबल हो गई है और वह अपनी बेटी के जाने का दुख का समखाई सूतरों की माने तो तुनीशा की माने अपराधियों को सजा दिलाने की बात की है और साथ इसकी हर एक याद को अपने साथ संभाल कर रखने की भी कहीं बड़ी बात बोली है वेल दोस्तों ऐसे में खबर सामने है कि तुनीशा शर्मा के केस ने बड़ा रूख ले लिया है फॉरेंसिक की टीम जो है अलीबाबा दास्ताने काबूल के सेट पर पहुंच चुकी है जहां पर उन्हों ने आखरी मौके पर जो कपड़े यानि की मर्यम के कपड़ों में जो तुनीशाय शर्मा ने अपनी जान दी थी उनकपड़ों को हासिल कर लिया है में लिया है जिसके बाद बड़ी जाच परताल की जाएगी हलाकि पोस्मॉर्टम में वजह सुसाई ही बताई गई है लेकिन मिस्ट्री अभी तक सॉल्ड नहीं हुई है क्या है असली वजह जिस तरह से तुनीशा की मां लगा तार शिजैन के ओपर इल्जाम लगा रही है तो वहीं अब शिजैन की बहने भी इस मामले में सामने आई हैं और उन्होंने ये बोला है कि मेरे भाई को फसाया जा रहा है और उन्हें नयाय पालिका पर पूरा भरोसा है वो किसी भी गुनेगार को सजा नहीं होने देंगी अगर शिजैन मौमत खान के स्टेटमेंट की करें तो उन्होंने साफ तौर से इस बात को पूबोल किया है कि वह रिलेशन शिप में थे उनका रिष्टा था तुनीशा के साथ लेकिन सबक लिए और उन्हों ने तुनीशा ते अपने रास्ते अलग करना ही सही समजा और तुनीशा ये गम बरदाश कर पाये इसलिए उन झाल